नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका YouTube channel competition boss पर। मैं हूं Nitesh. दोस्तों यहां बात करेंगे एक और नई भर्ती के बारे में, और ये भर्ती है बारहवीं पास मेरे भाई बहनों के लिए। तो भर्ती की पूरी की पूरी डिटेल एक बार हम इस वीडियो में देख लेते हैं। वीडियो पसंद आए तो यार लाइक और शेयर जरूर कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं भर्ती का पदनाम क्या है। तो भर्ती है आपके शीघ्र लिपिकों की, यानी कि शीघ्र लिपिक संयुक्त प्रतियोगी परीक्षा 2018। एक्चुअल में ये जो प्रतियोगी परीक्षा थी, ये जो भर्ती होनी थी, इसके जो आवेदन है वो रीओपन हो गए हैं। तो जो भी मेरे भाई बहन इसमें आवेदन नहीं कर पाए हैं वो इसमें आवेदन कर सकते हैं। जिन्होंने आवेदन कर लिया है उनके लिए यहाँ काफ़ी सारी नई जानकारियाँ हैं। एक बात और, जो लास्ट टाइम आवेदन भरे गए थे जुलाई 2018 में, उसमें कुछ चेंज हुआ है एग्जाम के प्रोसेस को लेकर के, सिलेक्शन के प्रोसेस को लेकर के, तो वो भी आपको इसी वीडियो में मैं बताने जा रहा हूँ। तो सबसे पहले देख लेते हैं कि कहाँ कितने पद हैं और कुल पदों की संख्या हम देखें तो यहाँ बारह सौ ग्यारह, एक हज़ार दो सौ ग्यारह पद हैं कुल। अब इसमें से जो मेरे भाई बहन शासन सचिवालय में यानी कि सेक्रेटरीट में जॉब करने के इच्छुक हैं, सेक्रेटरीट में सरकारी नौकरी के इच्छुक हैं, सेक्रेटरीट में शीघ्र लिपिक बनने के इच्छुक हैं, तो उनके लिए यहाँ सत्तर पद हैं। अब बात कर लेते हैं RPSC, Rajasthan public service commission, यानी कि भर्ती जुड़ी हुई है राजस्थान से, तो उसमें पोस्ट है पांच। इसके अलावा नॉन टीएसपी जो एरिया है उसमें विभिन्न विभागों और विभिन्न ऑफिसेज में जो भर्ती के पदों की संख्या है वो है एक हज़ार अस्सी। और इसके अलावा जो टीएसपी एरिया है, विभिन्न विभाग हैं टीएसपी एरिया में, उनमें पदों की संख्या है छप्पन। तो इस प्रकार हम वर्गीकरण देखेंगे तो ये आपके बैठेंगे बारह सौ ग्यारह पद। पद ऊपर नीचे भी हो सकते हैं क्योंकि भर्ती में शर्तें दी हुई होती हैं कि पदों की संख्या घटाई या बढ़ाई जा सकेगी। ठीक है, अब इसमें योग्यता देख लेते हैं। तो योग्यता होनी चाहिए आपकी ट्वेल्थ पास या आप इसके समकक्ष कोई भी योग्यता रखते हैं बारहवीं पास तो वो। दूसरी बात, आपको कंप्यूटर कोर्स किया हुआ होना चाहिए, उसमें डिग्री या डिप्लोमा कोर्स कोई सा भी हो, कोपा का हो आपके, चाहे आपके DOIT का हो या फिर आपके जो है RSCIT का हो, या कोई भी आपके कंप्यूटर डिप्लोमा हो, वो आपको किया हुआ होना चाहिए। कंप्यूटर डिग्री हो तो और भी अच्छा रहेगा। डिटेल भी मैंने वीडियो का डिस्क्रिप्शन में दिया है इसका, आप वहां से डिटेल जो पुराना ऐड था उसको देख सकते हैं, क्योंकि शर्तें नियम तो वही हैं और ये फॉर्म रीओपन हुए हैं। तो यहाँ ये थी आपकी योग्यता, यानी ट्वेल्थ पास प्लस आपका कंप्यूटर डिग्री या डिप्लोमा। इसके अलावा शॉर्ट हैंड आपको आनी जरूरी है क्योंकि आपका सारा सिस्टम शॉर्ट हैंड पे ही चलेगा और ये एग्जाम भी शॉर्ट हैंड के लिए ही है। तो ये है आपकी योग्यताएं। अब देख लेते हैं यहाँ जो परिवर्तन हुआ है। तो पहले जो आवेदन भरे गए थे उनमें नेगेटिव मार्किंग के लिए कहा गया था, लेकिन अब नेगेटिव मार्किंग से यहाँ मुक्ति दे दी गई है, यानी कि आपको सारे के सारे क्वेश्चंस सॉल्व करने पड़ेंगे। सॉल्व करेंगे तो सिलेक्शन के ज़्यादा चांस रहेंगे। एक परिवर्तन ये किया गया है। दूसरी बात, दिव्यांग कैटेगरी के जो पद दो हज़ार ग्यारह से खाली चले आ रहे थे उनका भाई समाप्त कर दिया गया है उनको, और उनको सामान्य कैटेगरी से सामान्य तरीके से भरा जा सकेगा। दूसरा परिवर्तन।
तीसरी बात, जिसने फॉर्म भर दिया है उसको फॉर्म भरने की जरूरत नहीं है। चौथी बात, जिसने फॉर्म भर दिया गया है, भर दिया है और जिसने अगर मान लीजिए कोई गलती रह गई है कैटेगरी में या योग्यता संबंधी, तो वो एडिट करके उस फॉर्म की गलती को सही कर सकेंगे। तो ये थी इसमें चारों तरीके के नए परिवर्तन। अब बात कर लेते हैं डेट्स की। तो छब्बीस अगस्त, छब्बीस अगस्त से ये फॉर्म भरने शुरू होंगे आपके दोबारा से, ठीक है। जो भरना चाहे फिर से भर सकता है और 24 सितंबर तक ये फॉर्म भरे जाएंगे। देखिए बादल गरज रहे हैं और बारिश आने की पूरी पूरी संभावना है, तो अच्छा है। तो डेट बता रहा था मैं आपको, तो 26 अगस्त से फॉर्म भरे जाएंगे और 24 सितंबर तक आपके फॉर्म भरे जा सकते हैं। ये आपको करीब करीब एक महीना मिलेगा। अब बात कर लेते हैं संशोधन की। तो जो मेरे भाई बहन फॉर्म भर चुके हैं, अब जो नए भर चुके हैं वो भी, या नए भरेंगे वो भी, और पुराने जो भर चुके हैं वो भी, दोनों के लिए करेक्शन की डेट अलग अलग दी है। तो जो नए मेरे भाई बहन फॉर्म भरेंगे और मान लीजिए उनको कोई बाद में चेंज करना हुआ, तो वो 25 सितंबर से 1 अक्टूबर तक अपना फॉर्म में करेक्शन कर सकते हैं, योग्यता को लेकर के अपनी और कोई भी चीज़ उनकी गलती रह गई है तो उसको सही कर सकते हैं। और जो पुराने आवेदक हैं, ठीक है ना, पुराने आवेदक हैं, उनके लिए जो डेट है वो 2 अक्टूबर से, इनके बाद तो वो 2 अक्टूबर से 8 अक्टूबर तक, 2 अक्टूबर से 8 अक्टूबर तक पुराने आवेदक जिन्होंने फॉर्म पहले भर दिए थे वो अपनी गलतियां ठीक कर सकते हैं। और गलती की फीस आपको देनी पड़ेगी, वो है तीन सौ रुपये, थ्री हंड्रेड रुपीज़। ये आपकी जो फॉर्म में एडिटिंग करेंगे आप, जो गलतियां ठीक करेंगे उसकी फीस है। फॉर्म फीस मैं आपको बता रहा हूं। तो फॉर्म की फीस देखें तो जनरल कैटेगरी, ओबीसी कैटेगरी और एमबीसी, ये क्रीमी लेयर वाले भरेंगे चार सौ पचास रुपए फीस के। अब नॉन क्रीमी लेयर ओबीसी और एमबीसी, मोस्ट बैकवर्ड और बैकवर्ड क्लास, उनकी फीस होगी केवल साढ़े तीन सौ रुपए। लेकिन एससी, एसटी और जो दिव्यांग मेरे भाई बहन हैं उनकी फीस है दो सौ पचास रुपए। अब सभी कैटेगरीज की फीस ये रहेगी, लेकिन इसकी एज लिमिट आप देख लीजिए, अट्ठारह कम से कम और चालीस अधिक से अधिक। रिजर्वेशन मिलेगा राजस्थान के मूल निवासियों को, भर सकते हैं किसी भी स्टेट के आप हो, आवेदन भर सकते हैं, लेकिन रिजर्वेशन आपको नहीं मिलेगा। तो अट्ठारह से चालीस साल उम्र है, राजस्थान वालों को रिजर्वेशन मिलेगा, राजस्थान के बाहर के लोगों को रिजर्वेशन नहीं मिलेगा, वो फॉर्म भर सकते हैं, ठीक है। अब देख लेते हैं परीक्षा योजना, यानी कि इसमें जो एग्जाम होने वाला है किस तरीके का होगा और आपको क्या-क्या तैयारी करनी है। तो भाई दो फेज होंगे आपके एग्जाम के। शीघ्र लिपिक बनने के लिए आपको दो फेज का एग्जाम देना पड़ेगा। पहला फेज में आपका पेपर होगा जिसमें आपके जनरल नॉलेज राजस्थान के संबंध में आएगी, यानी कि राजस्थान आएगा, इसके अलावा ऑल इंडिया के लेवल में जीके आएगी, इसके अलावा आपके जनरल साइंस के क्वेश्चन भी आएंगे। तीन घंटे मिलेंगे आपको इस पेपर में और सौ नंबर का ये क्वेश्चन हो, आपका अंक होंगे टोटल, ठीक है ना। तो तीन घंटे में आपको सौ अंकों का ये पेपर सॉल्व करना होगा, जिसमें जीके, जीएस और राजस्थान तीनों आएंगे।
फिर इसी में तीन घंटे का एक पेपर और है, वो भी सौ अंकों का है, वो सामान्य हिंदी और सामान्य इंग्लिश का। इस प्रकार दो पेपर हो गए आपके तीन तीन घंटे के, दो सौ अंकों के। ये आपका फेज फर्स्ट है। दूसरा फेज एक बार समझ लो भाई, इसमें हिंदी और इंग्लिश दोनों में से पहली बात तो एक भाषा चुननी पड़ेगी आपको। सबसे पहली बात तो आपका 10-10 मिनट का इसमें आशुलिपि का टेस्ट होगा और इसके अलावा आपका जो है 60 मिनट का 100 अंकों का कुल एक और टेस्ट होगा जिसमें आपको श्रुतिलेख बोला जाएगा, जिसमें आपको उसको ट्रांसलेट करते हुए उसको आपको टाइप करके देना है, ठीक है ना। तो हिंदी इंग्लिश में से श्रुतिलेख का जो लेखांश है उसको कंप्यूटर आपको टाइप प्रतिलेखन करना है, यानी कि उसका टाइप करना है और इसमें आपको उसका भाषा में कन्वर्ट करके भी आपको लिखना पड़ेगा। तो ये आपका इसमें एग्जाम पैटर्न होगा। अब रही बात इसमें कोई भी अगर मान लो जानकारी अधूरी रह गई हो या आपको और कोई जानकारी चाहिए तो इसके दो जरिए हैं। पहला तो आप कमेंट सेक्शन में जा करके पूछ सकते हैं, मैं आपको बताने की, आपकी जानकारी पूरी देने की कोशिश करूंगा। दूसरी बात, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में चले जाएं, वहां मैंने आपको लिंक दिया है, उस लिंक पर आप क्लिक करें तो आपको इसका ओल्ड नोटिफिकेशन और न्यू नोटिफिकेशन दोनों मिल जाएंगे। आप दोनों नोटिफिकेशन को यूज कर सकते हैं। तो दोनों नोटिफिकेशन को एक बार आप देख लें, उसमें जो भी जानकारी आपके काम की है उसको प्रिंट ले लें, अंडरलाइन कर लें और उसके हिसाब से आप तैयारी करना शुरू कर दें। तो वीडियो पसंद आया तो यार लाइक और शेयर जरूर कर देना, चैनल को सब्सक्राइब भी कर लेना, बेल आइकन दबा देंगे आप तो वीडियोस के नोटिफिकेशन भी आपको मिलते रहेंगे। आज के लिए इस वीडियो में इतना ही, ऐसे ही किसी यूजफुल वीडियो में फिर मिलूंगा, तब तक के लिए नमस्कार।